देहरदून में आम रेश्टरॉंट की तरह दिखने वाला यह रेश्टरॉंट आम नहीं है, बलकि इसमें ऐसी कारीगरी की गई है जो इसे बेहत खास बनाती है, जी हाँ देहरदून के माल देवता में इस्तित पाइन किचन का पूरा इंटिरियर पाइन वूट से बनाया गय है, यहाँ पर आपको कुर्सी मेज से लेका डिश ट्रे भी पाइन वूट की ही मिलेगी, पाइन वूट देवदार की लकडी को कहा जाता है, उद्रखन में देवदार की लकडी असीमित मात्रा में होती है, और यह लकडी मजबूत और दिखने में सुन्दर लगती है, है आइडिया पाइन किचन के ओनर अश्योक शिंग का है, उन्होंने बताये रेश्टरॉंट के ओनर किसी तरह से अपने इस रेश्टरॉंट के माध्यम से उत्राखन को रिपरजेंट करना चाह रहे थे, रेश्टरॉंट में पहाड़ी वियंजन तो मिलते ही हैं, लेकिन य चादी के लिए एक लॉन की व्यवस्ता भी की गई है, खाने में उनके यहां भरतिये विंजनों के साथ चाइनीज और कॉंटिनेंटल फूड भी कस्टमर को सर्व किया जाता है, यहां पर आप देखेंगे तो आपको घिल व्यू दिख जाएगा, यहां पर साइड में नद हमारे पास कम से कम हंडेट वॉन्टी आराउंड पाल फिपल की सतिंग है, बढरे चोटी-मोटी दिखाइंगां तों फ्यूटी फिविंट तवरे सब्सट्व ऑन कॉंटी यहां थे इसाなら is कि मोस्ट들 वें बैटें और हमारे आप सुन आप देखने रहां हमक रूप सब्सक्राइब नाम अंजन ओडियाल है यह लोकेशन एक्जेक्ट माल देवता है राइपूर से उपर आगे इसका नाम है पाइन किचन यहां पर इंडियन चैनीज तंदूर कॉंटी तंदूर सारे सेक्षिन हमारे पास है सब कुछ अवलिवल में जाएगा यहां रश्ट्रिंट बेसिकली सौ कवर का है यहां बेसिकली किटी पाल्टी बड़े पाल्टी चोटे मोटे सारे फॉंक्शन हो सकते हैं यहां बेसिकली सब कुछ पाइन से बनाए पाइन लखडी है उसी की थीम है उसी से प्रेजिद करके से सीजन में तो यह अच्छा फ्ली हो रहता है अलमुस्ट भरा ही रहता है और सीजन थोड़ा कम है पर ठीक है जो भी अच्छा है कोई वैसे ज्यादा नहीं है रिजनेबल नार्मल लोग कोई भी अफोर्ड कर सकते हैं जी जी हम पूरे पाड़ी आइटम फिलते हैं यहां जो भी मेन्यू में हैं हम सब प्रवड कर आदें